तो आज का एक और वीडियो अपडेट दे रहा हूँ। तो आज भी कुछ लोगों का पार्सल जा चुका है, कुरियर यहाँ से, हमारे यहाँ से स्पीड पोस्ट के थ्रू भी गया है, ठीक है। मिस्टर अर्नब है सूरत मेरे ख्याल से, नहीं ये मिस्टर अर्नब जी हैं, इनका गया हुआ है। सोनू निकोज़ ये नागपुर के है। हमज़ा इदरीस जी हैं जोगेश्वरी यहीं पे, ठीक है, बॉम्बे के करीब है ये। ऐसे अलग अलग लोगों का स्पीड पोस्ट से भी गया है और कुछ लोगों का मुंबई और पुणे दोनों जगह पे कुरियर गया हुआ है। तो इस टाइप से जो भी रहता है मैं अपडेट इसलिए बताता हूँ कि देखिए हमारे जो लोगों की क्वायरी रहती है कि कॉइन कैसे मिलेगा, तो कॉइन इस तरीके से भेजा जाता है स्पीड पोस्ट के ज़रिए या पर्सनल जो कुरियर सर्विसेज होती है इसके ज़रिए भेजा जाता है। और इसी तरीके से बहुत सारे कुरियर हमारे पास आते भी है। मैं अगर मेरी पिछली वीडियोस में जाके देखोगे तो बहुत सारे मैंने अनबॉक्सिंग कर कर के दिखाया हुआ है। तो लोग पूछते हैं सर कॉइन कैसे भेजेंगे या कॉइन कैसे मंगवाएंगे या बुक कैसे मंगवाएंगे। तो जैसे बुक जाती है बाय पोस्ट वगैरह, वैसे ही कॉइन्स वगैरह भी भेजे जाते हैं, ठीक है। तो आज के वीडियो में कुछ और भी दिखाने जा रहा हूँ जो काम के कुछ और कॉइन है मेरे पास, जो अभी आप लोगों को दिखाऊंगा, ठीक है। ये वाला मैंने ऑलरेडी वीडियो में दिखाया हुआ है आप लोगों को, जो छः ग्राम का होता है कॉपर निकल का, वन रुपीज़ का डेफिनेटिव सीरीज़ का कॉइन। ये वेरी स्केयर कैटेगरी में है, नोएडा मिंट का। अगर आप देखेंगे यहाँ पे आपको डॉट नज़र आएगा ईयर के नीचे, ठीक है। तो डॉट जो होता है वो मिंट मार्क होता है हमारा नोएडा का। तो नोएडा से ये काफ़ी कम तादाद में छपे हैं, इसीलिए वेरी स्केयर श्रेणी में जाते हैं कॉइन्स। इसकी प्राइसिंग की बात करूं इस कंडीशन में, कंडीशन मैंने लिखी है ए यू एन सी यानी ऑलमोस्ट यू एन सी कंडीशन, या एक्स्ट्रा फाइन प्लस भी आप इसको बोल सकते हैं। इस कंडीशन का ये कॉइन है जिसकी प्राइसिंग थाउजेंड रुपीज़ हमने रखी हुई है, वन थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। इसकी यू एन सी कंडीशन में बुक में प्राइस थाउजेंड रुपये है, ठीक है, हज़ार रुपये बुक में इसकी प्राइस यू एन सी कंडीशन में दी हुई है। लेकिन प्रैक्टिकली अगर आपको यू एन सी कंडीशन का मिलेगा ये वाला कॉइन तो ये बारह सौ पंद्रह सौ के नीचे आपको नहीं मिलेगा, यानी बाइंग करने जाओगे तो पंद्रह सौ तक भी आपको इसका पे करना पड़ेगा यू एन सी कंडीशन में। और ये वेरी स्केयर कैटेगरी का कॉइन है, मैंने अभी भी कुछ लोगों को दिया है ये कॉइन, और भी लोगों की इंक्वायरी थी तो सिर्फ बता ये रहा हूँ कि ये एक अच्छा कलेक्टेबल कॉइन है। अगर आपके पास है तो आप हमें भी सेल कर सकते हैं, बता सकते हैं। अगर ये नाइनटीन नाइन्टी एट का नोएडा मिंट, यहाँ पे छोटा सा अगर डॉट होगा ना तो उसमें लोग कंफ्यूज होते हैं, वो एक्चुअली मुंबई मिंट होता है, छोटा डायमंड बना होता है, तो कभी-कभी उसको भी देख के लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको लगता है शायद ये डॉट है, एक्चुअल डॉट इस तरीके से नज़र आ जाता है नोएडा मिंट का, ठीक है। तो ये नोएडा मिंट का अगर है आपके पास, हमें सेल करना चाहते हैं तो सेल कर सकते हैं। और ये जिसको बाय करना है ये थाउजेंड रुपीज़ में मैं दे रहा हूँ। आने वाले टाइम में यही कॉइन दो से तीन साल के बाद आपको हो सकता है यूएनसी कंडीशन में ये रेयर श्रेणी में चला जाए दो से तीन साल में, और यूएनसी में इसकी भी प्राइसिंग दो हज़ार तीन हज़ार तक चली जाएगी। तो अगर यूएनसी में ये तीन हज़ार तक जाएगा तो ये समझना इस कंडीशन में भी ये काफ़ी अच्छी प्राइसिंग में बढ़ जाएगा। तो ये एक अच्छा कलेक्टेबल कॉइन है, कलेक्ट करना चाहिए। चाहे आपको वेरी फाइन कंडीशन में भी कहीं से मिल रहा है तो उसको कलेक्ट करके रखिए, ठीक है। खाली ख्याल ये रखना है कि जो भी कॉइन आप परचेज़ करते हैं तो उस पर ध्यान ये देना है कोई चीज़ डैमेज नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ख़ास करके अभी ये जैसे अभी डेफिनेटिव सीरीज़ का है तो इसका अशोक स्तंभ वगैरह देख लीजिए, भारत इंडिया जो लिखा हुआ है ये देख लीजिए, ठीक है। फिर सामने जो ईयर है और मिंट मार्क है ये सब क्लियर होना चाहिए। डिनोमिनेशन वन वगैरह लिखा हुआ है, रुपया लिखा हुआ है, ये सारी चीज़ें परफेक्ट होनी चाहिए। हाँ, साइड में अगर थोड़ा बहुत यहाँ पे अगर कहीं पे थोड़ा मिट गया है जो डिज़ाइन में, तो ये सारी चीज़ों से इतना कोई ख़ास मैटर नहीं पड़ता है, ठीक है। तो एक कलेक्टेबल कॉइन है, आने वाले टाइम में डिमांड में आएगा, तो अगर आपके पास है तो रखिए उसे, बेचिए मत। अगर आप लॉन्ग टर्म में रखेंगे तो काफ़ी अच्छा बेनिफिट आपको मिल सकता है। इसी के इसी के लेवल का एक और मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, जबकि इससे ज़्यादा उसकी डिमांड है मार्केट में। 2004 का दो रुपये में नेशनल इंटीग्रेशन की थीम पे बना हुआ ये सिक्का जो कलकत्ता मिंट का होता है, यानी ईयर के नीचे आपको यहाँ पे कोई भी मिंट मार्क नज़र नहीं आएगा। जैसे नोएडा का अगर कोई कॉइन होता है तो ईयर के नीचे डॉट नज़र आता है, लेकिन कोलकाता का जो भी कॉइन होगा ईयर के नीचे आपको कोई भी मिंट मार्क नज़र नहीं आएगा। ये कोलकाता मिंट की निशानी होती है। तो इस बेस का ये कॉइन है नेशनल इंटीग्रेशन का टू रुपीज़ का कॉइन। जिनको भी ये कॉइन कलेक्ट करना है हमसे मंगवा सकते हैं, ठीक है। जो भी ये कंडीशन है आप देख रहे हैं, इस टाइप की कंडीशन के ये coin extra fine plus condition की इनकी क्वालिटी है। और ऐसे मेरे पास अभी फ़िलहाल आठ दस सिक्के अवेलेबल हो चुके हैं, तो जिनको भी चाहिए ये कॉइन मंगवा सकते हैं। इसकी भी बुक में प्राइस की अगर बात करूं, 2022 की जो बुक है दिलीप राजगौर साहब की, इन्होंने वेरी फाइन में इसकी थ्री हंड्रेड रुपीज़ से स्टार्ट की है प्राइसिंग, और यूएनसी में इसको थाउजेंड रुपीज़ तक उन्होंने हाईलाइट किया हुआ है।
और स्केयर श्रेणी इसको भी उन्होंने दी हुई है। अभी ये मैं समझता हूँ ये भी एक वेरी स्केयर कैटेगरी का सिक्का है और यूएनसी में अगर ये आपको मिले ना, ये भी लगभग 1500 तक बिकता है यूएनसी कंडीशन में, 1200 से नीचे में आपको ये नहीं मिलेगा। तो फ़िलहाल इस कंडीशन में ये मैं आपको देने जा रहा हूँ एट हंड्रेड रुपीज़ में, आठ सौ रुपये में, ठीक है। तो ऐसे ही कंडीशन के और भी कॉइन है मेरे पास, एक्स्ट्रा फाइन प्लस कंडीशन मैं इसको बोलूँगा, ठीक है। तो जिनको भी चाहिए ये कॉइन आप हमसे ले सकते हैं। नेशनल इंटीग्रेशन की थीम के दो रुपये के ये कॉइन है, छः ग्राम इनका वेट होता है, ठीक है, कॉपर निकल के ये बने होते हैं। तो ये सारे कॉइन्स है मेरे पास, बुकिंग करवा सकते हैं आप, ले सकते हैं। मिनिमम देखिए कम से कम थाउजेंड रुपीज़ का अगर आप पार्सल मंगवाते हैं ना, जो भी मतलब आप बुकिंग करते हैं, चाहे एसेसरीज़ हो चाहे कॉइन्स हो, तो भेजने में भी थोड़ा मुझे ठीक लगता है। अगर आप सौ, दो सौ, पाँच सौ के रेंज में रहते हैं तो बेहतर है, कोशिश कीजिए। वो भी मैं भेज देता हूँ, ऐसा नहीं कि नहीं भेजता हूँ, क्योंकि शिपिंग तो आप देते ही हो पचा पचास रुपया। लेकिन कभी आपने कोई ऑर्डर दे के रखा है और इन फ्यूचर भी आप कुछ बाय करने वाले हैं हफ्ता दस दिन के अंदर, तो बेहतर होगा सब एक साथ ले करके फिर एक साथ मंगाइएगा। बार बार आप भी कुरियर मतलब रिसीव ना करें, जितना हो सके कम कुरियर में मतलब काम हो जाए हमारा, जितना कम पार्सल हमें भेजना पड़े, है ना। इस बेस पे बता रहा हूँ, ख़ास करके मेंबर लोग, और ऐसा बहुत लोग करते भी है मेरे साथ जो लोग हैं बुकिंग करवाते जाते हैं, हर रोज़ जो मेरी वीडियो आती है कुछ ना कुछ उसमें से बाइंग करते रहते, फिर हफ्ता दस दिन में उनका जो भी मतलब एक लिस्ट पूरी रेडी हो जाती है, फिर उसका वो लोग पूरा एक साथ मंगवा लेते हैं। तो ऐसे आप लोग कर सकते हैं, ठीक है, ये ज़्यादा बेहतर होता है। और एक चीज़ और दिखानी है, सेंट थेलुवर के जो सिक्के हैं नोएडा मिंट के फाइव रुपीज़ के, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन के, एक्स्ट्रा फाइन प्लस कंडीशन के मेरे पास अवेलेबल है, ठीक है। कम से कम ये पंद्रह बीस सिक्के आ चुके हैं मेरे पास, तो जिनको भी ये भी कॉइन्स चाहिए होंगे ले सकते हैं। इस कंडीशन में ये आपको मैं फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक दूंगा। और ये समझ लेना आने वाले दो से तीन साल में ये भी कहीं ना कहीं मुझे लगता है ये भी वो सिक्के हैं जो नोएडा मिंट से रेयर की श्रेणी में बहुत जल्दी जाने वाले हैं, ठीक है। तो अगर आपको ये कॉइन्स मिल रहे हैं कहीं से आम चलन से तो ज़रूर उनको कलेक्ट करके रखिए, और अच्छी कंडीशन में अगर मिल रहे हैं तो बाय कर लीजिए, ठीक है। कम से कम ऐसी कंडीशन तो होनी चाहिए, ठीक है। इस कंडीशन के होंगे तो ज़रूर उनको बाय करके होल्ड कीजिए, आने वाले दो से तीन साल में इनका भी आपको बहुत अच्छा रिटर्न देखने मिलेगा। देखिए जो रिटर्न्स होते हैं ना इन्वेस्टमेंट पे, जिसको आरओआई बोला जाता है, रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट, ये आप बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट मत कीजिए। ये मत सोचना कि मेरा पैसा दो चार छः महीने में डबल हो जाए, है ना, तो ये वैसे फील्ड नहीं है। कभी-कभी यहाँ पे भी मौका आ जाता है, लेकिन ज़्यादातर जो एग्जैक्ट तरीका है ना काम करने का वो ये है कि अगर साल भर में कोई इन्वेस्टमेंट आपका पंद्रह बीस परसेंट, दस परसेंट भी ग्रोथ कर रहा है ना, तो ये बहुत माना जाता है, अच्छा खासा ग्रोथ माना जाता है, ठीक है। तो ये बात को याद रखिए। तो रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट जो होता है ना, आप जब भी कोई चीज़ में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमेशा आ, ऐसा नहीं होगा कि आपका पैसा जल्द से जल्द बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ जाए, लेकिन याद रखिए पेशेंस जो बोलते हैं ना, सब्र अगर रखोगे आप तो इस फील्ड में बहुत अच्छा यहाँ पे ग्रोथ देखने मिलता है। हिस्ट्री रही है और सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल ये होता है कि अगर आप सही सिक्कों में जानकारी रखते हैं और सही सिक्के सही टाइम पे बाय करते हैं सही रेट में, ठीक है, तो ये याद रखना दो से तीन साल में बहुत अच्छा अपने को रिज़ल्ट आपको देखने मिलेगा। मेरी कोशिश यही है जो भी मैं चीज़ें अपने प्लेटफॉर्म से दूँ, आने वाले दो साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर अंदर आप लोगों को बहुत अच्छा बेनिफिट हो जाए, इसीलिए मैं ये सारे कॉइन्स ला रहा हूँ। ऐसे कॉइन्स जिनकी डिमांड है मार्केट में, और मेरी कोशिश है कि जो सही कॉइन सही रेट में मुझे मिले वही कॉइन मैं अपने प्लेटफॉर्म से यहाँ पे आप लोगों को बताऊँ, ठीक है। तो जो भी लोग बाय करने में इंटरेस्टेड हैं बाय कर सकते हैं। एक अच्छा कॉइन है, कलेक्टेबल आप बोल सकते हैं, वेरी स्केयर कैटेगरी का कॉइन फॉर द इन्वेस्टमेंट. ये दोनों ही कॉइन बहुत अच्छे हैं। वैसे ही जैसे मैंने ये वाले भी कॉइन बताए आपको, सेंट थेलुअर वाला, ये भी बहुत अच्छा कॉइन है। इसी तरीके का एक और कॉइन मैं दिखाने जा रहा हूँ आपको, वो है मदर एंड चाइल्ड हेल्थ वाला। ये भी नोएडा मिंट से कहीं ना कहीं मैंने बताया हुआ है एक दो वीडियो पहले भी कि ये अभी जो है यूएनसी कंडीशन में 1200-1500 में बिकना स्टार्ट हुआ। मैंने इसको ऑनलाइन में 1500 रुपये में यूएनसी कंडीशन में बिकते हुए देखा है और यूएनसी कंडीशन में मैंने 900 रुपीज़ में सेल किया है अभी रिसेंटली, ठीक है। 900 रुपीज़ में मैंने रिसेंटली सेल किया है। तो इस कंडीशन में अगर आप लेते हैं, जो आप बोल सकते हैं एक्स्ट्रा फाइन या एक्स्ट्रा फाइन प्लस कंडीशन है ये, तो इस कंडीशन में ये आपको 600 रुपीज़ तक मिलेगा। सेंट थेलुअर वाला 500 में मैंने बताया और ये वाला जो मैं बता रहा हूँ ये 600, दोनों ही नोएडा मिंट के हैं, ठीक है, दोनों ही नोएडा मिंट के। और नोएडा मिंट के दोनों ही कॉइन अगर आपके पास है तो परचेसिंग मैं इनकी भी करता हूँ, आप मुझे बता सकते हैं, मैं बाय करूँगा। चाहे ये दो कॉइन आपके पास हो, 1998 का वन रुपीज़ नोएडा मिंट का हो, चाहे कलकत्ता मिंट का 2004 का टू रुपीज़ नेशनल इंटीग्रेशन की थीम वाला, ठीक है। तो ये चारों कॉइन जो मैंने बताई ये हम सेल भी करते हैं और हम बाय भी करते हैं। अभी जैसे अगर मैं इसको 800 में बेच रहा हूँ तो सेम कंडीशन में आपसे मैं उम्मीद करूँगा 500 से 600 के बीच में आपसे मैं बाय करूँगा, ठीक है। वैसे ही अगर ये आप मैं हज़ार रुपये में सेल कर रहा हूँ तो इस कंडीशन में ये छः सात सौ रुपये के बीच में आपसे बाय करूँ, क्योंकि मैं एक एक कॉइन नहीं बाय करता हूँ, एक साथ दस बीस कॉइन मैं लेता हूँ, ठीक है। तो इस बेस पे मतलब हमारी बिज़नेस होता है, आप लोगों के कॉइन भी सेल होते हैं और हमारे लोगों को भी चीज़ें सही आ, क्या बोलेंगे रेट्स में मिल जाती है, सही चीज़ें मिल जाती है। तो बस ये कोशिश है मेरी, और भी अच्छे अच्छे कॉइन्स मैं आगे बताता रहूँगा। अब जिन लोगों का कुरियर रह गया है दो तीन दिन में जाएगा। जिन लोगों का कुछ कॉइन्स का सेट बनवाना था, जैसे एल्यूमिनियम मैग्नीशियम का मैं सेट देता हूँ, आप लोगों को पता है साढ़े तीन हज़ार रुपये में वो मिलता है, काफ़ी अच्छा सेट है। वैसे ही एक और सेट रेडी होने जा रहा है, दो से तीन दिन में वो सेट मैं रेडी करके आप लोगों के सामने लाऊंगा। तो वो सेट भी इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। जिन लोगों को वो सेट में इन्वेस्टमेंट करना है वो लोग ले सकते हैं। पोर्टफोलियो भी आप लोग बनवाते ही है, आप लोगों को पता है साढ़े दस हज़ार में मैं सिक्सटी कॉइन्स का पोर्टफोलियो देता हूँ। काफ़ी सारी वीडियो उसके ऊपर है मेरी, ठीक है। वो भी उस पर मैं दो साल का आपसे बाय बैक की एश्योरिटी पे देता हूँ कि इन केस अगर आपको लगता है दो साल के बाद आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो काम नहीं कर रहा है, यानी कि पैसा बढ़ नहीं रहा है, तो कम से कम इतना होगा कि वो आप हमें एज़ इट इज़ रिटर्न करके अपना पैसा वापस ले सकते हैं। इवन मैं उसमें ये भी बोलता हूँ कि एडिशनल कुछ ना कुछ आपको मैं बढ़ा के दे दूँगा। तो ये एश्योरिटी इसलिए होती है कि मुझे पता है आने वाले टाइम में उसके अंदर भी जो कॉइन्स है उनकी काफ़ी अच्छी प्राइसिंग बढ़ जाएगी। उनमें ये सारे कॉइन्स भी होते हैं, किसी में सेंट थेलुअर भी आपको देखने मिल जाएगा, मदर हेल्थ वाला भी, ये सब ऐसे बहुत सारे उसमें कॉइन है जो मैंने ऐड किए हुए हैं, आप लोग वो भी चीज़ देख सकते हैं। तो आप इस टाइप से अगर पोर्टफोलियो या सेट्स बनाएंगे या कॉइन का कलेक्शन करेंगे तो ये समझना कि ज़्यादा नहीं, तीन साल चार साल में उसके बाद जो आपको रिटर्न्स मिलेंगे, आप खुद देखोगे मार्केट ने आपको क्या रिटर्न्स दिए हैं, ठीक है। बस उनका ख्याल ये रखना है कि उनको सही से प्रिजर्व करके रखना है, ख़राब नहीं होने चाहिए। कॉइन्स हमेशा अच्छे से स्लीव्स के साथ आप होल्डर्स में डाल के रखिए, ये होल्डर्स होते हैं, ठीक है, अलग-अलग साइज़ के आते हैं, पच्चीस एम एम और तीस एम एम का मेरे पास होता है। तो ज़रूरी नहीं मेरे पास से आपको कहीं से भी मिल रहा है आप ले लीजिए, और यही होल्डर नहीं कोई भी होल्डर आप ले सकते हैं, ठीक है, अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए। तो ये होल्डर्स वगैरह आप लेके इसमें और स्लीव्स लगा के कॉइन्स को जब रखते हैं, जैसे ये स्लीव्स के साथ है, अंदर होल्डर में ये स्लीव्स भी है, इस वजह से थोड़ा सा ना क्वालिटी डल दिखती है, लेकिन क्वालिटी डल नहीं है। कभी-कभी ऐसा होता है कैमरे में इतना ख़ास नज़र नहीं आ रहा होता है, लेकिन एक्चुअल में जब आपके हाथ में कॉइन आएगा ना तो क्वालिटी पता चलेगी आपको। तो लेकिन स्लीव्स के साथ अगर आप रखोगे तो प्रिजर्व हो जाएंगे। बस अब ख्याल ये रखना है जहाँ पे भी इसको रखोगे इसके ऊपर कोई वज़न नहीं पड़े, ठीक है, ताकि ये इसके ऊपर कोई स्क्रैच ना आए, तो इस बात का ख्याल रखना है आपको। तो ठीक है, इस उम्मीद पे कि आज की वीडियो से भी आपको कुछ ना कुछ सीखने समझने मिला होगा। अब खाली एक चीज़ और बोल दूँ फाइनली कि जो लोग मेरे nine six double nine zero six five zero six four वाले नंबर पे मैसेज करते हैं, मेंबरशिप का पेमेंट कर देते हैं, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि पेमेंट करने के बाद जब मैं उनको मैसेज करता हूँ कि मेरे पर्सनल नंबर पे भी अपना स्क्रीनशॉट पेमेंट का, और साथ में जो आपकी डिटेल्स है यानी कि एड्रेस वगैरह, आपका पिन कोड के साथ पूरा एड्रेस, आपका नेम, वो फॉरवर्ड कर दो। तो बहुत से लोग कभी-कभी भूल जाते हैं, वो चीज़ करते नहीं हैं। फिर आठ दस दिन के बाद मैसेज करते हैं कि सर मैंने आठ दस दिन पहले आपको पेमेंट किया था, अभी मेरा बुक आया नहीं, चार पाँच दिन मैंने पेमेंट किया था, अभी तक मेरा कुरियर निकला नहीं। तो वजह यही होती है कि वो जो मेरा नंबर है ना, जब भी मैं ऑन करता हूँ, जो पब्लिक वाला नंबर है, तो होता ये है कि आपके मैसेज में मैंने तो बोल दिया है, आज समझ लो आपने मैसेज किया होगा, मैंने आपको डिटेल भेज दी, बैंकिंग डिटेल वगैरह, आपने पेमेंट कर दिया, स्क्रीनशॉट मेरे नंबर पे भेज दिया, लेकिन जब मैं दूसरे दिन उसको ऑन करूँगा ना WhatsApp को, तो नए दस बीस पचास सौ मैसेजेस नए लोगों के आ जाएंगे। ऐसा होता है अक्सर, कभी-कभी डेढ़ दो सौ लोगों के मैसेज आ जाते हैं, तो वो मैसेजेस में आपका मैसेज कहीं पीछे रह जाता है। तो उस टाइम पे फिर ये होता है कि आप भी भूले हुए रहते हैं, आप भी मेरा मैसेज देखे हुए नहीं रहते हैं। तो अगर आप वो मैसेज आगे मेरे दूसरे पर्सनल नंबर पे फॉरवर्ड नहीं करोगे तो तब तक मुझे भी ज़रूरी नहीं है कि याद रहे कि किसने क्या पेमेंट किया हुआ है। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ पर्सनल मेरे नंबर पे तुरंत आपको आपने जो भी डिटेल भेजी है उसको भेज दिया करें, WhatsApp कर दिया करें। तो वहाँ पे फिर मैं आप लोगों से बातें भी होते रहती है, अक्सर मैं वहाँ पे ऑनलाइन आपको दिखूँगा। और कोशिश ये करिए WhatsApp पे बात कीजिए, कॉल करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे ऐसे भी मेंबर हैं मेरे जो ऐसे टाइम पे कॉल लगा रहे हैं बार बार, चाहे वो सुबह दोपहर शाम में कभी भी, जब मैं बिज़ी रह रहा हूँ तो मैं उठा नहीं पा रहा हूँ, तो मैं उनको मैसेज भी करता हूँ कि जो भी बात है आप WhatsApp पे कर दो, मैं रिप्लाई दे दूँगा। तो ज़्यादातर लोगों को WhatsApp पे रिप्लाई जाते ही रहता है, डेली बेस पे जाता है, मतलब जैसे ही मैसेज आता है उसके आधे घंटे एक घंटे के अंदर रिप्लाई चले ही जाता है मेरे पर्सनल नंबर से। ज़्यादातर ऐसे ही होता है, या कभी-कभी दो तीन चार पाँच घंटे का गैप हो जाता है, लेकिन डेली बेस पे दो तीन बार चार बार तो मैं उस पर WhatsApp ऑन करके आप लोगों का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। तो बेहतर है जो मेंबर बन जाते उस पर आके आप लोग अपना जो भी रिक्वायरमेंट है उसके बारे में आप बात कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। बाय।